Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में लॉर्ड कार्नवालिस द्वारा किए गए जो सुधार कार्य हैं उनके बारे में आपको पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको कार्नवालिस संहिता या फिर कार्नवालिस कोड के बारे में पढ़ाया था, ठीक है। और जो कार्नवालिस कोड है वह एक ऐसा क्वेश्चन बनता है जो कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। तो कार्नवालिस कोड किसे कहते हैं? मतलब कि जो कार्नवालिस ने जो सुधार किए थे उनके लिए कई नियम बनाए थे और जिस पुस्तिका को इन्होंने लिखा था, जो नियम इन्होंने बनाए थे, जिस पुस्तक में सुरक्षित रखा गया था, उसे ही संहिता कहा गया है। तो इसे कार्नवालिस संहिता कहा गया था। हमने पहले वाले वीडियो में अच्छे से आपको बताया है। आप यदि वीडियो देखेंगे तो आपको ये मतलब कार्नवालिस संहिता के बारे में जानकारी प्राप्त होगी। तो देखिएगा, पढ़ते हैं लॉर्ड कार्नवालिस द्वारा किए गए सुधार कार्य। तो देखिएगा कि जो सत्रह सौ पचासी में वॉरेन हेस्टिंग्स है वह अपने देश इंग्लैंड लौट जाता है। उसके मतलब लगभग डेढ़ साल बाद मैकफरसन ने गवर्नर जनरल के पद पर कार्य किया था और सत्रह सौ छियासी में जो लॉर्ड कार्नवालिस है इसको गवर्नर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया। जब कार्नवालिस भारत आता है उस समय कंपनी की शासन व्यवस्था में अनेक दोष थे। अतः जो कार्नवालिस है इसने शासन व्यवस्था के दोषों को दूर करने के लिए कंपनी की आवश्यकता के अनुसार निर्णय लिए और कार्नवालिस को उन कठिनाइयों का भी सामना नहीं करना पड़ा जिसे वारेन हेस्टिंग्स को जूझना पड़ा। क्यों? क्योंकि क्योंकि जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री विलियम पिट था और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष डुंडास था, ये दोनों से उसकी मतलब कार्नवालिस की अच्छी मित्रता थी। अतः वह स्वयं भी निर्णय लेने में मतलब सहज महसूस करता था। कार्नवालिस के सुधारों को मतलब चार भागों में बांट सकते हैं। तो कार्नवालिस द्वारा किए गए प्रशासनिक सुधार, व्यापारिक सुधार, न्याय व्यवस्था संबंधी सुधार और भूमि का स्थायी बंदोबस्त, ठीक है। तो देखिएगा इन सुधारों में सबसे पहला सुधार है प्रशासकीय सुधार। तो कार्नवालिस ने ब्रिटिश शासन प्रणाली को भारत में लागू करने के उद्देश्य से विभिन्न सुधार किए, क्योंकि वह इसे भारतीय व्यवस्था से श्रेष्ठ मानता था। इसी समय यह परंपरा स्थापित हुई कि हर संभव उपाय से भारतीय प्रणाली की तुलना में ब्रिटिश प्रणाली की श्रेष्ठता सिद्ध की जाए, ठीक है। अतः कार्नवालिस जिस प्रणाली को लागू करना चाहता था उसके लिए यूरोपीय लोगों पर ही विश्वास किया जा सकता था। इसलिए उसने ये नियम बना दिया कि कंपनी शासन के सभी उच्च पदों पर केवल यूरोप जो यूरोपियन लोग हैं उनको ही नियुक्त किया जाए। कार्नवालिस की दृष्टि में कोई भी भारतीय शासन को समुचित ढंग से चलाने के योग्य नहीं था। इस प्रकार भारतीयों की योग्यता पर अविश्वास करके कार्नवालिस ने भारतीयों के लिए उच्च पदों के द्वारा बिल्कुल सॉरी, जो उच्च पद हैं उनके द्वार एकदम से बंद कर दिए। इसके साथ ही उसने यूरोपियन लोगों को भी अपनी योग्यता और कुशलता के आधार पर नियुक्त किया, न कि संचालकों के सिफारिशी पत्रों के आधार पर, ठीक है। तो कार्नवालिस के भारत आने के समय कंपनी के जो अधिकारी हैं उनका वेतन कम था, किंतु उनके आय के साधन असीमित थे। प्राय सभी अधिकारी अपने निजी व्यापार में व्यस्त थे। बनारस में रेजिडेंट का वेतन एक हजार रुपया प्रति माह था, किंतु वह अपने अधिकार और प्रभाव का उपयोग करके लगभग तीस हजार रुपये प्रति माह कमा लेता था, ठीक है। अतः जो कार्नवालिस है इसने अयोग्य अधिकारियों का स्थानांतरण किया और जो भ्रष्ट अधिकारी थे उनको पद से हटा दिया। उसने कंपनी के अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश भेजे कि कोई भी अधिकारी निजी व्यापार नहीं करेगा तथा अन्य साधनों से अपनी आय बढ़ाने का कोई कार्य नहीं करेगा। इन निर्देशों को अवज्ञा करने पर उस उन्हें तत्काल पद से मुक्त कर दिया जाए, जाएगा, अर्थात पद से हटा दिया जाएगा। कार्नवालिस ने यह भी अनुभव किया कि अधिकारियों का वेतन बहुत कम है और इसीलिए वे निजी व्यापार में व्यस्त रहते हैं, अतः उसने कंपनी के अधिकारियों के वेतन में भी वृद्धि कर दी थी, ठीक है। तो वारेन हेस्टिंग्स के समय पहली बार जिलों में कंपनी के अधिकारी नियुक्त किए गए थे, किंतु इन अधिकारियों को बनाए रखने के संबंध में कोई भी निश्चित नीति नहीं अपनाई गई थी। कार्नवालिस के भारत आने से पहले जो संचालक थे उन्होंने यह निर्णय लिया था कि कलेक्टर का पद स्थायी रूप से बनाए रखा जाए। उस समय से केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि के रूप में प्रत्येक जिले में इस अधिकारी की नियुक्ति करने की प्रथा थी और कार्नवालिस ने बंगाल में 35 जिलों को घटाकर 23 जिले कर दिए और इन जिलों में एक ब्रिटिश कलेक्टर और उसके दो सहायक नियुक्त किए जाने लगे। राजस्व जमा कराना है, जिले में शांति व्यवस्था बनाए रखना है, पुलिस और जेल की निगरानी रखना है, नशीली वस्तुओं के विक्रय के नियम बनाना है, इनका जो उत्तरदायित्व था वह कलेक्टर पर था। कलकत्ता में कानून व व्यवस्था की स्थिति ठीक नहीं थी। कलकत्ता से कुछ दूरी पर स्थित गांवों में गुंडों बदमाशों ने अड्डे बना रखे थे। लोगों का शाम के बाद सड़क पर निकलना खतरे से खाली नहीं था। अतः कलकत्ता में पुलिस प्रशासन की देखरेख के लिए नए संचालक की नियुक्ति की गई। कार्नवालिस ने जमींदारों को पुलिस प्रशासन से मुक्त कर जिले के ब्रिटिश मजिस्ट्रेट को पुलिस की निगरानी रखने का दायित्व सौंपा। ब्रिटिश मजिस्ट्रेट एक पुलिस अधीक्षक की नियुक्ति करने लगा जो व्यक्तिगत रूप से पुलिस की देखरेख करता था। जिले में प्रति 20 मील के अंदर एक पुलिस थाना स्थापित किया गया और थाने में दरोगा नामक कर्मचारी की नियुक्ति की गई थी, ठीक है। तो देखिएगा कार्नवालिस के जो प्रशासनिक सुधार हैं वो मतलब काफी हद तक भारतीयों के हित में थे।
ठीक है, अब जो अगले सुधार अगला पॉइंट है वह है व्यापारिक सुधार। तो ईस्ट इंडिया कंपनी मुख्य रूप से एक व्यापारिक संस्था थी, लेकिन व्यापार से कंपनी का को कोई भी विशेष लाभ नहीं हो रहा था, क्योंकि कंपनी की व्यापारिक प्रणाली थी वो दोषपूर्ण थी। कंपनी द्वारा स्थापित व्यापार बोर्ड तथा ठेकेदारों के बीच की कड़ी में कुछ गड़बड़ दिखाई दे रही थी। ठेकेदार वस्तुओं का मूल्य तो अधिक ले रहे थे, किंतु माल का स्तर घटिया दे रहे थे। बोर्ड के सदस्य ठेकेदारों से लाभ कमा पर कमाकर कंपनी के हितों को तिलांजलि दे रहे थे। अतः कार्नवालिस ने व्यापार बोर्ड का पुनर्गठन किया। बोर्ड के सदस्यों की संख्या 12 से घटाकर पांच कर दी और ये निश्चित कर दिया कि बोर्ड सर्वोच्च कौंसिल के अधीन कार्य करेगा। प्रत्येक ऐसे व्यापारिक केंद्र पर जहां कंपनी का व्यापार होता था, वहां एक एक रेजिडेंट की नियुक्ति की गई, जिसका मुख्य कार्य यह देखना था कि कंपनी का व्यापार उचित ढंग से हो रहा है या नहीं। ठेकेदारों से माल खरीदने की व्यवस्था समाप्त कर दी गई और रेजिडेंट उत्पादकों से सीधा संपर्क स्थापित कर माल खरीदने लगा। कार्नवालिस ने अपने कर्मचारियों को एजेंसी हाउस प्रणाली अपनाने को कहा। इस प्रणाली के अनुसार विभिन्न कर्मचारी और स्वतंत्र व्यापारी मिलकर एक एजेंसी हाउस बना लेते थे तथा कंपनी को माल बेचने में एक प्रकार से एजेंट का कार्य करते थे। इससे कर्मचारियों को लाभ भी प्राप्त होता रहता था और औपचारिक रूप से उनका निजी व्यापार भी बंद हो गया। और ये जो एजेंसी थी मुख्य रूप से नील और अफीम का व्यापार करते थे। जुलाहों से माल खरीदने के संबंध में ये नियम बना रखा था कि कंपनी जितना माल खरीदना चाहेगी उसका पूरा मूल्य पेशगी के तौर पर दिया जाएगा और जुलाहे उतना ही माल देने हेतु बाध्य होंगे जितना रुपए उन्होंने पेशगी लिया। रेजिडेंट के लिए ये व्यवस्था की गई कि रेजिडेंट वस्तुओं को खरीदते समय उत्पादन करने वालों अथवा व्यापारियों को परेशान न करें। ठीक है, तो ये थे कार्नवालिस के व्यापारिक सुधार। अब अगला जो सुधार है वह है न्याय संबंधी सुधार। तो न्याय के क्षेत्र में कार्नवालिस ने वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा प्रारंभ किए गए कार्यों को आगे बढ़ाया। उसने सर जॉन विलियम, जो कानूनी विशेषज्ञ था, की सहायता से न्यायिक सुधार किए। कार्नवालिस के पूर्व दीवानी न्यायाधीश केवल न्यायिक कार्य करते थे, उन्हें लगान वसूली से कोई भी संबंध नहीं था। अतः सत्रह सौ छियासी में संचालक मंडल ने आदेश दिया कि मजिस्ट्रेट, कलेक्टर और जज के कार्य एक ही व्यक्ति द्वारा किए जाएं। अतः जून सत्रह सौ सत्तासी में कार्नवालिस ने इन तीनों पदों को एक साथ मिला दिया। किंतु सत्रह सौ तिरानवे में भूमि का स्थायी बंदोबस्त करने के बाद भू राजस्व वसूल करने के कार्य को न्याय से अलग कर दिया गया। कार्नवालिस ने दीवानी और फौजदारी अदालतों को श्रेणीबद्ध किया। दीवानी तथा फौजदारी अदालतों को चार श्रेणियों में बांटा था, जिसमें चार श्रेणियां कौन सी थी? छोटी अदालतें हैं, जिला दीवानी अदालतें हैं, प्रांतीय दीवानी अदालतें हैं, सदर दीवानी अदालतें हैं। ठीक है, और फिर क्या है कि भाई गवर्नर जनरल की कौंसिल के सभी सदस्य इस अदालत के जो सदस्य होते थे और इस अदालत का मुख्य कार्य प्रांतीय दीवानी अदालतों के निर्णय के विरुद्ध अपीलें सुनना था। इस अदालत को कानूनी परामर्श देने के लिए एक प्रधान काजी, दो मुफ्ती और दो पंडित नियुक्त किए जाते थे, ठीक है। तो फिर देखिएगा जैसे कि आपका ये सदर दीवानी अदालत है और मतलब न्याय संबंधी जो सुधार है कार्नवालिस के, इसको हमने बताया कि ये चार श्रेणियों में थी, छोटी अदालतें, जिला दीवानी अदालतें, प्रांतीय दीवानी अदालतें और सदर दीवानी अदालत, ठीक है। अब देखिएगा ये जो आपका है ये मतलब कि ये आपके उसके कार्नवालिस के न्याय संबंधी सुधार थे। अब आता है भूमि का स्थायी बंदोबस्त, ठीक है। तो देखिए जो ये आपका वॉरेन हेस्टिंग्स है, इसने भू राजस्व प्रणाली के संबंध में अनेक प्रयोग किए थे, लेकिन उसे कोई विशेष सफलता प्राप्त नहीं हुई थी। जब कार्नवालिस भारत आता है उस समय एक वर्षीय बंदोबस्त लागू था। ठेकेदार कृषकों से अधिक से अधिक वसूल करना चाहता था। संचालकों ने कार्नवालिस को जमींदारों के साथ उदार दरों पर समझौता करने का आदेश दिया था ताकि जमींदारों से समय पर और नियमित रूप से भू राजस्व प्राप्त होता रहे। कार्नवालिस ने आते ही देखा कि प्रचलित जो भू राजस्व व्यवस्था है उसे किसानों और जमींदारों दोनों की स्थिति है वह बिगड़ती ही जा रही थी, ठीक है। अब देखिएगा जो कार्नवालिस है इसने आ, मतलब स्वयं कहा है ये चीज, इसने आ, मतलब कार्नवालिस ने फील की कि जब मैं भारत पहुंचा उस समय मैंने कृषि व व्यापार को गिरते देखा। उस समय खेतीहर और जमींदार निर्धनता के गर्त में डूबे जा रहे थे और महाजन ही समाज के सबसे अधिक संपन्न अंग थे, ठीक है। तो देखिएगा सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट पारित हो चुका था, जिसमें भूमि का स्थायी बंदोबस्त करने को कहा गया था और जमींदार के पक्ष में सहानुभूति व्यक्त की गई थी, ठीक है। समय तक किंतु अभी तक इस दिशा में कोई भी कार्रवाई नहीं हुई थी। कार्नवालिस के भारत आने के समय तक राजस्व मंडल का अध्यक्ष सर जॉन शोर राजस्व संबंधी मामलों में पर्याप्त अनुभव प्राप्त कर चुका था। मुख्य जो सिरस्तेदार था जेम्स ग्रांट, वह राजस्व संबंधी मामलों का सैद्धांतिक ज्ञाता हो गया था। कार्नवालिस ने इन अधिकारियों के सहयोग से प्रारंभिक सुधार किए। उसने कलेक्टरों को राजस्व संबंधी अधिकारों के साथ दीवानी न्याय का अधिकार भी दे दिया। कुछ समय बाद फौजदारी न्याय की शक्ति भी उसे हस्तांतरित कर दी। इन प्रारंभिक परिवर्तनों के बाद आवश्यक सूचना एकत्र की गई और राजस्व प्रणाली पर विचार विमर्श हुआ। जेम्स ग्रांट का विचार था कि स्थायी व्यवस्था के स्थान पर कोई दीर्घ अवधि की व्यवस्था की जाए तथा राज्य को भूमि का स्वामी माना जाए। किंतु सर जॉन शोर का विचार था कि जमींदारों को भूमि का वास्तविक स्वामी माना जाए, किंतु वह कोई स्थायी प्रबंध के पक्ष में नहीं था। कार्नवालिस सर जॉन शोर के विचारों से सहमत था। वह स्वयं इंग्लैंड में भूस्वामी था और जमींदारों का एक ऐसा वर्ग तैयार करना चाहता था जो राज्य का सुदृढ़ आधार बन सके। 1790 में उसने जमींदारों के साथ 10 वर्षीय समझौता कर लिया और अपनी घोषणा में कहा कि व्यवस्था को स्थायी भी किया जा सकता है। संचालकों ने इस 10 वर्षीय समझौते का अनुमोदन करते हुए कहा कि यदि यह समझौता सफल रहता है तो उसे स्थायी कर दिया जाए। तीन वर्ष बाद बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष डुंडास ने इस व्यवस्था को स्थायी करने का अनुरोध किया, किंतु सर जॉन शोर स्थायी समझौते के पक्ष में नहीं था। अतः डुंडास ने प्रधानमंत्री पिट के साथ विचार विमर्श करके पिट को स्थायी प्रबंध करने के लिए राजी कर लिया। उसके बाद पिट ने भी इसे स्थायी करने का आदेश दे दिया। और फिर क्या होता है कि 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को कार्नवालिस ने भूमि के स्थायी प्रबंध को करने की घोषणा, मतलब जो स्थायी प्रबंध है इसको स्थायी करने की घोषणा कर दी थी। तो हमने जो स्थायी बंदोबस्त है ये पहले पढ़ाया है, आप पहले वाले वीडियो में जाके और जो स्थायी भूमि का स्थायी प्रबंध है उसको अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये जो वीडियो ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और कार्नवालिस ने काफ़ी हद तक यहाँ पे सुधार भी किए थे और जो कमियाँ थी उनको इसने मतलब सुधारा था। तो मतलब वैसे देखें तो ये भारतीयों के लिए सही भी था और लेकिन कार्नवालिस सुधार तो कर रहा था, लेकिन वह कर रहा था ओनली कंपनी के फायदे के लिए, ठीक है। तो यहाँ के लोगों को नुकसान भी इसके हुए थे, ठीक है। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने कार्नवालिस ने जो सुधार किए हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। यदि हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।